अगर आपको मेरी एक्स्प्लेनेशन पसंद आती है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और बेल नोटिफिकेशन आउन करना मत भूलना तो बिना किसी देरी के चलो शुरू करें एपिसोड की शुरूआत में हमें एरपोर्ट का सीन दिखाया जाता है जहां एक लड़की किसी का वेट कर रही होती है तभी वहां हमारी इस ट्रामा की फीमेर लीड जिसका नाम दा हैसू होता है दिखाई जाती है और वो जो लड़की किसी का वेट कर रही थी वो हैसू का ही वेट कर रही थी क्योंकि वो लड़की हैसू की फ्रेंड होती है जिसका नाम कांगडा सॉम होता है जब ये दोनों मिलते हैं तो हैसू कहती है उससे कि तुम्हें यहां आने की क्या जरूरत थी जब तुम बिजी थी तो उसकी दोस्त कहती है कि तुम्हारी मॉम ने कल मुझे कॉल किया था और वो काफी फसी साउंड कर रही थी और कहती है कि अब चलो मुझे बहुत भूख लगी है ये कहकर सोम वहां से आगे चली जाती है तो हैसू उसके पीछे जाने लगती है तब ही उसकी टक कर स्योयौन से हो जाती है तो हैसू उसे सौरी कहती है और स्योयौन कोई बात नहीं कहकर वहां से चली जाती है फिर यहाँ से इन शिफ्ट होता है और हम स्योयौन और देवन को देखते हैं जो कि वो जिन को ढूंडने यहां आय होते हैं पर वो उन्हें वहाँ भी नहीं मिलता फिर नेक्स्ट सीन में हम हैसु को देखते हैं जो की अपनी फ्रेंड के घर पर पहुँच चुकी होती है और वहाँ पहुच कर काफी रिलाक्स फील कर रही होती है हैसु से थोड़ी देर बात करने के बाद सौम कहती है कि तुम आराम करो मैं स्टोर जाती हूँ तो हैसु कहती है कि मैं भी तुम्हारे साथ जाऊंगी तो सौम उसे मना कर देती है और बोलती है कि तुम कल से ओफिशेली काम चुरू कर रही हो तो आज आराम करो तो हैसू कहती है कि मैं और कितना आराम करूँ मैंने फूरे एक साल इस्तर पर लेटे-लेटे बिताया है तो सोम उसे कहती है कि चलो आज स्टोर नहीं जाते नहीं घूमने चलते है तो हैसू मना करने लगती है तो सौम कहती है कि तुम्हारी बॉस तुम्हें घूमने चलने को कह रही है और फिर उसे वहाँ से ले जाती है फिर सीन शिफ्ट होकर स्योयोन और देवन पे आ जाता है जो अभी भी वूजिन को लेकर परिशान होते हैं देवन कहता है कि हमें CEO को बता देना चाहिए CEO यौन इस बात पर मना कर देती है तो वो कहता है कि पुलिस में कम्प्लेन कर देते है तो वो इस बात पर भी मना कर देती है फिर नेक्स्ट सीन में हैसू और सोम दोनों घूम रहे होते हैं तो सोम पूछती है कि क्या तुम सांस ले पा रही हो कहीं तुम्हें घुटन तो नहीं हो रही तो हैशू उससे कहती है कि मैं 1 साल तक US में थी पर लोग ऐसे बिहेव कर रहे हैं जैसे मैं 10 साल वहां पर थी वो बात कर रहे होते हैं कि सूम देखती है कि बस आ चुकी है और वो हैशू का हाथ पकर कर ले जाने लगती है हैसु का हाथ पकड़ कर उसे कहीं ले जा रही होती है तो हैसु को ऐसा देख कर सोम उससे पूछती है कि क्या हुआ तो हैसु की हालत बिगरने लगती है तो सोम पूछती है कि क्या तुम ठीक हो तो वो कहती है हाँ मैं ठीक हूँ बस अचानक से कुछ सोचने लगी थी तो सोम कहती है कि क्या हम घर चले तो हैसो कहती है मैं ठीक हूँ फिर वो वहाँ से चले जाते है नेक्स्ट सीन में वूजिन एक रेस्टरांट में बैठा होता है वहाँ एक लेडी आती है और एक नोटबुक और पैन वो जिन की तरफ करती है तो वो जिन को लगता है कि वो लेडी उससे और्टोग्राफ मांग रही है तो वो जिन चिलाने लगता है कि मैं वो नहीं हूँ मैं कोई सेलिवरिटी नहीं हूँ तो वो लेडी पूछती है कि आपको क्या हुआ, क्या आप ठीक हो, मैं यहाँ आपका ओर्डर लेने आई हूँ और उससे कहती है कि ये मेनू है और तुम्हें जो चाहिए वो इस पर लिखतो तो वो कहता है अच्छा और बहुत इंबेरेस होते हुए अपना ओर्डर देता है और जब वो खाना शुडू कर रहा होता है तो उसे जंग्यौन की याद आने लगती है उसके साथ की गई भटी मीठी नोक जोक याद करके सैड होने लगता है यहीं हमारा एपिसोड थ्री एंड होता है थैंक्स फॉर वाचिंग से यो सून